क्या आप जानते हैं वह योध्धा जिसने 300 चीनी सेनिकों को मार गिराया था 1962 भारत चीन युद्ध के दोरान गणवाल राइफल्स नौरा नांग में चीनी सेना के साथ गेहन युद्ध में लगी हुई थी लेकिन संसाधनों और जनशक्ती की कमी के कारण बटालियन को वापस बुला लिया गया लेकिन एक सचे सिपाही जस्वंत सिंह रावत ने पीछे रहकर लड़ने का फैसला किया स्थानिय कहानी बताती है कि जस्वंत सिंह की सहायता दो स्थानिय लड़कियों सेला और नूरा ने की थी उन्होंने भारतिय पोस्ट के उपर जगह जगह बंदू के इस तरह रख दी कि चीनियों को लगे कि पोस्ट पर बहुत सारे सैनिक हैं अगले 72 घंटों तक जस्वंत सिंह इसी तरह पोस्ट की रक्षा करते रहें लेकिन वहां बहुत सारे चीनी सैनिक थे जस्वंत सिंह को जब लगा कि वह पकड़े जाने वाले हैं तो उन्होंने आखिरी गोली खुद को मारे जब तक उनका अंत हुआ तब तक 300 से अधिक चीनी सैनिक मारे जा चुके थे चीनी इतने क्रोधित थे कि उन्होंने उनका सिर काट दिया और चीन ले गए युद्धवीराम के बाद सैनिक की बहादूरी से प्रभावित होकर चीन ने जस्वंत सिंह का सिर और उनका मेडल वापस लोटा दिया